बच्चों लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स पे मैं एक सेपरेट वीडियो और अच्छे से बना दूंगा कुछ हफ्तों बाद जब एडमिशंस के टाइम आएंगे, बट अभी मैं आप लोगों को ओवरऑल सिर्फ ये बताना चाहूंगा कि आप लोग ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं इन डॉक्यूमेंट्स की व्यवस्था करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे डॉक्यूमेंट्स करने जाइएगा इकट्ठा तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो अभी के अभी देखिए इसमें ना कितने टोटल डॉक्यूमेंट्स और थर्टीन फोर्टीन डॉक्यूमेंट्स के बारे में दिया हुआ है। इसमें से हो सकता है सारे डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं चाहिए होंगे, आपकी कैटेगरी और आपकी जो कंडीशन उसके बेसिस पे कम ज्यादा हो सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या शॉर्ट में, बहुत तेजी से अपन देखेंगे, बहुत डिटेल्स पे नहीं जाएंगे। इसमें फॉर्मेट वगैरह दे रखा है, किस फॉर्मेट में आपको वो डॉक्यूमेंट लाना है, तो उसके लिए पीडीएफ वगैरह बना रखा है इन्होंने। फॉर्म जो भरने हैं आपको वो फॉर्म का भी पीडीएफ है, वो फॉर्म आप डाउनलोड करके उसको ऐसे फिलअप करके जमा कर सकते हैं। ये एडमिशन के टाइम पे करना है, ये अभी नहीं करना है, अभी सिर्फ रजिस्ट्रेशन होगा काउंसलिंग के लिए। और उसके बाद जब सिलेक्शन अगर हो जाता है बच्चे का, बच्चे को अगर स्कूल मिल रहा होता है, फिर आपको ये डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे वेरिफिकेशन के लिए। देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो है वो है duly sign checklist with undertaking. तो इसमें तो कुछ नहीं है, इसमें एक पेज रहेगा जिसमें चेकलिस्ट है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं, उसको टिक करना रहेगा। यहाँ पर मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। अच्छा ये अभी रीलोड नहीं हो पा रहा है, खुल जा भाई साहब, खुल जा खुल जा खुल जा। चलिए अभी तो ये नहीं खुल रहा है, आप लोग आराम से इस पर देख सकते हैं। It's very easy, मतलब इस पर कोई ऐसा कोई हाई साइंस नहीं है कि मैं आपको नहीं बताऊंगा तो आप कर नहीं पाओगे। सेकंड देखिए मेडिकल फिटनेस रिपोर्ट है, तो आपके फिटनेस रिपोर्ट एक आपको बनवाना पड़ेगा और किस फॉर्मेट में बनवाना है वो फॉर्मेट यहाँ पर दिया हुआ है। कैसे बनवाते हैं मैं बता दे रहा हूँ। ये लोगों का जो पीडीएफ है आपको डाउनलोड करना है, उसमें कुछ फॉर्म होगा जिसमें फुलफिल करना होगा आपको कि ये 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 चीजें भरनी है। आप नहीं भरेंगे वो, वो आप डॉक्टर के पास लेके जाएंगे किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जा सकते हैं। गवर्नमेंट क्या, जो डॉक्टर वो क्या करेगा, वो आपके बच्चे का चेक करेगा और वो फिर फॉर्मेट वगैरह भरेगा कि भाई हाँ मैंने चेक कर लिया, इसकी आंखें ठीक है, इसके ये ठीक है, और फिर वो सील लगा के साइन करके आपको देगा। That will become your medical fitness report. ये तो आपको बहुत क्लियर हो गया होगा, बहुत ईजी है, है ना। अगला जो आएगा आपका और नेक्स्ट बनता है वो है study certificate duly signed by principal. ये आपके प्रिंसिपल से आपको ये स्टडी सर्टिफिकेट साइन कराना है। इसमें भी कोई कोई बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है। बगल में जो फॉर्मेट दिया हुआ है यहाँ पर, ये फॉर्मेट को आपको डाउनलोड करना है और ये फॉर्मेट डाउनलोड करके उस फॉर्मेट के उस फॉर्म को आपको प्रिंसिपल को देना है और बोलना है भाई प्रिंसिपल जी इसको भरिए, इसमें सील मारिए, साइन करिए, ठीक है। फोर्थ नंबर पे आप देखिएगा तो सर्टिफिकेट ऑफ सर्विस है। यहाँ पर आप देखिएगा तो अगर आप डिफेंस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए ये है, अगर आप नहीं करते हैं डिफेंस कैटेगरी से तो इस इसकी जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। ये जो भी डिफेंस वाले हैं उनके लिए मैं बता दूं कि आपको सिर्फ इसका फॉर्मेट डाउनलोड करना है और अपने ऑफिसर से साइन वगैरह करा के ये चीजें जमा करनी है, ठीक है। नेक्स्ट है income certificate issued by the competent authority. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबके लिए जरूरी है। आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपको ये आपको जमा करना पड़ेगा। इसके लिए देखिए बता रखा है कि आप तहसीलदार से करवा सकते हैं या फिर आप किसी और से भी करा सकते हैं। आपको बस करना क्या है, The income certificate must include income from all sources of the family for financial year 2022-23 must have been issued on और आफ्टर 1 अप्रैल 2023। कहने का मतलब कि 1 अप्रैल 2023 लास्ट ईयर, 1 अप्रैल के बाद का जो आपको डेटा है कि भैया इस साल हमने कितना कमाया, 2022-23 में आपने कितना कमाया था अर्निंग, उसके लिए आपको एक इनकम सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा। फॉर्मेट दिया हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये बगल में जो आपका डाउनलोड है, इस फॉर्मेट को डाउनलोड करिए और इसके बाद आप क्या करिए उसको तहसील में, मैं फिर से क्लिक करके देखता हूँ अगर ये ओपन हो जाए तो। अभी ओपन तो हो नहीं रहा था। हाँ देखिए जैसे यहाँ पर दिया हुआ है, अरे क्या हो गया फिर, हाँ, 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 हाँ। चलो अभी तो मैं इसको अभी हटा देता हूँ, आप आराम से देख पाओगे, डोंट वरी, आप लोगों का खुल जाएगा, अभी पता नहीं समहाउ खुल नहीं रहा है। यहाँ पर देखिए आपको ये फॉर्मेट डाउनलोड करना है और इस फॉर्मेट को लेके जाना है, फिल, फिल करना है इस फॉर्मेट में जो भी डेटा है, और उसको जाके आपको तहसीलदार को देना है और उसको वेरीफाई करवाना है कि आपकी इनकम जितनी लिखी है आपने उतनी सत्य है। जैसे आप मान लो साल के 10 लाख कमा रहे हो तो 10 लाख आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। मम्मी पापा दोनों का इनकम बताना पड़ेगा अगर दोनों के हैं तो, और अगर सिर्फ एक ही अर्निंग करता है तो एक ही का बताना पड़ेगा टोटल कितना। तो सिक्स नंबर पे उनके लिए है जिनके पास कैटेगरी का सर्टिफिकेट है, या तो आप एस टी, एस सी या ओबीसी हो। ओबीसी में दो टाइप के होते हैं, एक एनसीएल होते हैं नॉन क्रीमी लेयर और एक सीएल होते हैं क्रीमी लेयर। क्रीमी लेयर वालों को कोई भी रिजर्वेशन नहीं है, इसलिए उनको ये फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है। जो नॉन क्रीमी लेयर है एनसीएल वाले हैं तो उनको भरना पड़ेगा। तो एस टी, एस सी और ओबीसी के लिए जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है वो इसके पर्टिकुलर फॉर्मेट में आपको फिलअप करना है और उसकी सिग्नेचर करा के आप लोगों को जो भी कंसर्न अथॉरिटी है, तहसीलदार वगैरह है, उनसे आप साइन करा के इसको जमा कर सकते हो। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट जो है वो है provisional admission letter from AISECT 2024। ये आपको अभी नहीं मिला है, ये तब मिलेगा जब आपका काउंसलिंग सक्सेसफुल हो जाएगा। जब आपको मान लो कि Sainik School मिला काउंसलिंग के ड्यूरेशन में, काउंसलिंग चल रहा था और आपको मैसेज आ गया, आपको पीडीएफ आ गया कि हाँ आपका सिलेक्शन हो गया है, उसको बोलते हैं प्रोविजनल एडमिशन लेटर, ठीक है। वो अभी आपको नहीं मिला है तो अभी उसके लिए टेंशन मत लीजिए, ये जब काउंसलिंग होगा तब मिलेगा। एडमिट कार्ड आपको ले जाना पड़ेगा, admit card, same admit card अगर आपको नहीं भी आपका गुम गया एडमिट कार्ड तो आप सेम वेबसाइट पे जहां से आपने स्कोर कार्ड निकाला था ना वहीं पर एडमिट कार्ड का भी ऑप्शन आएगा, वहां से एडमिट कार्ड आप निकाल सकते हो। स्कोर कार्ड भी आपको बनाना निकालना है। स्कोर कार्ड यानी कि आपका जो रिजल्ट है उसको कैसे निकालना है उसके लिए मैंने प्रॉपर सेपरेट वीडियो बना रखा था, वो आप चैनल पे जाके देख सकते हैं, वहां पर से आपको पता चल जाएगा अगर आप भूल गए हैं कि स्कोर कार्ड कैसे निकालना था। उसके बाद गवर्नमेंट इशू आईडी प्रूफ देना है, उसमें तो आप कोई सा भी दे सकते हो, आधार कार्ड वगैरह दे सकते हो। देखो प्रेफरेबली आधार कार्ड बोला मतलब आधार कार्ड अगर है तो प्लीज आधार कार्ड ही दे दो, अगर नहीं बना हुआ है तो कोई और सी आईडी दे दो, स्कूल की आईडी, तो थोड़ा स्कूल की आईडी में भी फोटो आईडी होनी चाहिए, उसको थोड़ा कम इंपॉर्टेंस दिया जाता है, बट आधार कार्ड या उसके अलावा और कोई आपको मिल जाए तो आप प्लीज उसका जुगाड़ करके आप अपना आइडेंटिटी कार्ड, हालांकि स्कूल का ऐसा नहीं कि आप स्कूल का आईडी कार्ड दोगे तो लोग मना कर देंगे, पर अगर आधार कार्ड है तो it's a best thing.
फिर देखिए नेक्स्ट क्या आता है, देखो आप बोर हो रहे होगे तो मेरे को पता है कि इट्स लॉन्ग वीडियो, आप हो सकता है आपका आप थक गए होगे, बट प्लीज एंड तक देखिए क्योंकि भैया बच्चे की सिलेक्शन की बात है, लाइफ टाइम लाइफ की बात है, so it is very important, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट में आपको दिया हुआ है कि proof of date of birth, यानी कि आपको बर्थ सर्टिफिकेट जमा कराना है, वो आप अपने हॉस्पिटल से निकलवा सकते हो, आपने निकलवाया भी होगा अभी तक आई होप। उसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट, यानी कि आपका जो निवास प्रमाण पत्र है, यानी कि आप जहाँ के रहने वाले हो, डोमिसाइल है, आप मान लो छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हो तो आपको प्रूफ देना पड़ेगा उसका सर्टिफिकेट कि आप छत्तीसगढ़ के हो। ये सारी चीजें जो मैं बोल रहा हूँ ना, ये अगर आपके पास नहीं है तो डरने की जरूरत नहीं है। आप यूट्यूब पे सर्च करिएगा ना कि कैसे बनाते हैं डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कैसे बनाते हैं इनकम सर्टिफिकेट, ये सारा आपको मिल जाएगा कि किस ऑफिसर के पास जाना है, कहाँ पर कैसे करना है, ठीक है। अगला आता है आपका थर्टीन नंबर पे। अच्छा याद रखिएगा कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट में जो स्टेट लिखा है उसी स्टेट का होम स्टेट कोटा मिलेगा आपको। जैसे मान लीजिए Sainik School अंबिकापुर में सौ सीट है, सौ में से अट्ठाईस, ट्वेंटी एट सीट मान लो अदर स्टेट के लिए है, और बाकी के जो बच्चे सेवेंटी टू स्टेट्स, सेवेंटी टू सीट्स जो है वो होम स्टेट वालों के लिए हैं। तो अगर आप छत्तीसगढ़ का डोमिसाइल बनाए हो तब आपको सेवेंटी टू सीट्स में हिस्सेदारी मिलेगी, अदरवाइज आपको ट्वेंटी एट में गिना जाएगा, यानी कि आप अदर स्टेट को, अगर आपका किसी और स्टेट का डोमिसाइल है तो। फिर आता है थर्टीन नंबर पे फोटोग्राफ, वो तो फोटोग्राफ का कोई दिक्कत ही नहीं है, वो आप आराम से अपना फोटोग्राफ निकाल सकते हो। और फैमिली का भी फोटोग्राफ आपको निकालना है जिसमें बच्चे के साथ पेरेंट्स खड़े होने चाहिए। तो ये थोड़ा नया है, मतलब पहले ऐसा नहीं होता था, पहले सिर्फ बच्चे के फोटो से काम चलता था, पेरेंट्स का भी चाहिए कलर में, है ना, ब्लैक एंड व्हाइट मत कराइएगा। उसके बाद फिर लास्ट आपका आता है अडॉप्शन डीड, ये उनके लिए है जिनके बच्चे अडॉप्टेड हैं, जिनके बच्चे खुद के नहीं उन्होंने अडॉप्शन लिया था, अदरवाइज ये आप इग्नोर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक चीज ध्यान देने वाली बात है कि ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये आपको ओरिजिनल के साथ साथ फोटोकॉपी ले जाना दोनों, ठीक है। Candidates are also required to bring original documents along with one self set of self attested hard copies of these documents to allotted school. तो जिस भी स्कूल में आप वेरिफिकेशन के लिए जा रहे हैं, मान लीजिए Sainik School अंबिकापुर आप जा रहे हैं एडमिशन के लिए, तो आप अपना रियल वाला जमा नहीं करना, रियल वाला, पर रियल वाला आपको लेके जाना पड़ेगा शो करने के लिए, और फोटोकॉपी वो लोग जमा कर लेंगे आपका, ठीक है।